Good morning all of you. I am Sunil Sharma, your English teacher. Your heartily welcome in Vivekanand online classes. दोस्तों, आप सबका हार्दिक अभिनंदन है विवेकानंद के ऑनलाइन क्लासेस में। दोस्तों, जैसे कि पिछले ऑडियो लेक्चर में अपन ने आपकी जो टेक्स्ट बुक है हॉर्नबिल, उसके फर्स्ट चैप्टर को क्लियर किया है with word meaning and question answer पूरे पीडीएफ के माध्यम से। Now I am start your first poem a photograph. अब मैं आपकी जो फर्स्ट चैप्टर के तुरंत बाद जो फर्स्ट पोएम है उसको स्टार्ट करने जा रहा हूँ। Please open your book and try to understand with me. मेरे साथ इसे समझने का प्रयास करें। फोटोग्राफ, इससे इसका हिंदी वर्जन है एक चित्र। इसका हिंदी अभिप्राय है एक चित्र। जैसा कि शीर्षक से स्पष्ट हो रहा है कि कविता का में एक छायाचित्र के बारे में बताया गया है। ये छायाचित्र कवित्री की माँ से संबंधित है, माँ का है दोस्तों। और ये भी उस समय का है जब कवित्री पैदा भी नहीं हुई थी। इस छायाचित्र में कवित्री की माँ अपनी दो चचेरी बहनों के साथ समुद्र तट पे खड़ी है, चाचा के साथ समुद्र किनारे पे छुट्टियाँ मनाने गई है। चाचा उन तीनों कजिन्स की, तीनों चचेरी बहनों की फ़ोटो ले रहे हैं। और आज जब कवित्री इस छायाचित्र को देख रही है तो उस समय उसकी माँ जीवित भी नहीं है। और ये छायाचित्र बारह साल पहले का और अब मृत्यु के भी बारह साल बाद का, बाद के समय कवित्री उस चित्र को देख के पुराने अतीत की यादों में खो जाती है। The cardboard shows me how it was. गत्ते के ऊपर लगा हुआ छायाचित्र मुझे दिखाता है कि वह दृश्य कैसा था, ये याद दिलाता है कवित्री को। When the two girls cousins went paddling, paddling क्या है, पानी में कीड़ा करना होता है, जैसे एक दूसरे पे छप छप करते हुए पानी उड़ेलना, ये सब। और जब मेरी माँ की दो चचेरी बहनें एक एक हाथ से सम थामे पकड़े समुद्र के किनारे पानी में छप छप करती हुई थी, करती हुई गई थी, उस समय का ये छायाचित्र है दोस्तों। ईच वन होल्डिंग वन, एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए, ऑफ my mother hands में <clears throat> उनका एक एक हाथ, मेरी माँ का एक एक हाथ थामे हुए। And she the big girl some twelve years और सो, और वह जो बड़ी थी वो मेरी माँ थी और वो लगभग बारह वर्ष की थी। All three stood still to smile through their hair at the uncle with the camera. और दोस्तों विशेष बात यह है कि अंकल कैमरा लिए हुए उनके सामने खड़े थे, उनकी पिक ले रहे थे और वो तीनों अपने बालों के पीछे से झांकती हुई उस मुस्कुराहट के साथ फ़ोटो खिंचवाने के लिए इस तरह खड़ी थी समुद्र तट पे। ये आपके फर्स्ट स्टेंजा का हिंदी तात्पर्य, हिंदी अनुवाद है। इससे अगले स्टेंजा को जब अपन देखते हैं दोस्तों, तो <clears throat> चार चार लाइनों का मोस्टली एक स्टेंजा इसमें आपको आगे जाके क्वेश्चन आंसरों में भी करना है। A sweet face my mother that was before I was born and the sea which appears to have changed less washed their terribly transient feet. अभिप्राय समझे दोस्तों। ए स्वीट फेस, ये फ़ोटो मेरे जन्म से पूर्व का था, उस समय मेरी माँ का चेहरा बहुत प्यारा था। इसमें बताया my mother that was before I was born, जब मैं जन्म नहीं ली थी उससे पहले का था। इस समुद्र ने, and the sea which the appears to have change less, जो अब बहुत कम बदला है। इसमें ये बताना चाह रहा है कवित्री कि प्रकृति धीमे बदलती है और मनुष्य जल, मनुष्य का परिवर्तन जल्दी होता है। वॉज डे टेरिबली ट्रांसिएंट, समुद्र की लहरों ने उन तीनों चचेरी बहनों के नासवान पैरों को धो दिया, ये कहा जा रहा है इन पंक्तियों में कवित्री के द्वारा। अब आप आगे बताना चाह रहे हैं, some twenty thirty years later she had laughed at the snapshot see Betty and Dolly she had says and look how they. इस फोटो को खींचने से कुछ लगभग बीस तीस वर्ष बाद जब इस फोटो को देखे होगी तो वो हँसी होगी अपनी माँ और अपनी चचे, माँ की चचेरी बहनों के लिए। कवित्री, कवित्री की कल्पना है दोस्तों, वह कहेगी देखो बेटी और डोली, नाम जो चचेरी बहनें थी उनका नाम है कि उनकी माँ उनको देखकर कही होगी उस चित्र को बीस तीस साल बाद देखो, देखो कि समुद्र के किनारे जाने के लिए हम कैसे कपड़े पहन के गए थे। Dress us for the beach, समुद्र किनारे पे जाने के लिए कैसे कपड़े पहन के गए थे। The sea holiday was her past, mine in her laughter, both wry with the laboured easy of loss. तात्पर्य है कि समुद्र के किनारे अवकाश का वह समय मेरी माँ के लिए एक अतीत था, भूतकाल था, और उसकी वह हँसी आज मेरे लिए अतीत है क्योंकि माँ रही नहीं। दोनों ने अपने अपने नुकसान को आसानी से बुना, भुलाने के लिए विडंबना की स्थिति में थी, जैसे तैसे अपने आप को सहज कर लिया था इस मंजर को, इस दृश्य को भुलाने के लिए। Now she has had been dead nearly a many years, अब उससे मरे हुए लगभग उतने ही वर्ष बीत गए थे। एज the girl lived, जितने वर्ष वह फोटो में दिखाई देने वाली लड़की जीवित रही थी, यानी बारह वर्ष की थी जब दिखाई दी थी। And of this the circumstances there is nothing to say at all, अर्थात फोटो में उनकी जो आई थी बारह वर्ष की थी, उसी इतना ही समय मेरी माँ को ख़त्म हुए हो गया होगा। ये सब कह रही है दोस्तों अपने से कवित्री। और ये स्थिति के बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। सरकमस्टेंस है यानी परिस्थिति, स्थिति। There is nothing to say at all, कुछ नहीं कहा जा सकता। इस साइलेंस Is silence and silences silences यानी शांत कर देती है, चुप कर देती है और साइलेंस यानी शांति होती है। शांति से अभिप्राय या मृत्यु से है दोस्तों। इसकी शांति मुझे खामोश कर देती है, अर्थात मेरी माँ की मृत्यु ने मुझे बिल्कुल शांत कर दिया है। कवित्री का ये कहना है दोस्तों, मैं कुछ भी नहीं कह पा रही हूँ आगे। इस तरीके से दोस्तों अपन देखते हैं कि इस पोएम में कवित्री अपनी माँ का पुराना छायाचित्र देख के पूरी पुरानी कल्पनाओं में, यादों में खो जाती है और माँ का चित्रण वो फ़ोटो के अकॉर्डिंग करती है कि किस तरीके से अपनी कजिन्स यानी चचेरी बहनों के साथ समुद्र तट पे घूमने, अवकाश के समय को एंजॉय करने गई थी। Please listen this audio again and again and try to understand with word meaning. Word word meaning मैं इसके साथ डालूँगा। वर्ड मीनिंग को आपको एज ए होमवर्क के रूप में you can send me my personal WhatsApp number after five P M. और अगले ऑडियो में अपन इसके क्वेश्चन आंसर पीडीएफ के रूप में और जो इसके स्टेंजा है, चार स्टेंजा है, इनको उनके क्वेश्चन आंसरों को करेंगे। Okay, best of luck, go ahead.